हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका visual arts with Vinny में। फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि इस चैनल का मेन शुरुआत westernart से हुआ था, लेकिन अ, कुछ सिचुएशन से और बाकी चीज़ों की वजह से, जैसे एग्ज़ाम पास में आई, देन पेपर सॉल्व और INDIAN ART, इनकी वजह से हम लोग ज़्यादा westernart को छोड़ दिया था बीच में, ठीक है। तो westernart का लास्ट वीडियो जो था उसके बाद से अब हम चालू करेंगे और थोड़ा ये नए सेटअप में <laughs> चीज़ों को चालू किया है, तो अ, उम्मीद है आपको पसंद आएगा, ठीक है। अब मैं westernart फिर से स्टार्ट करने वाली हूँ, जैसे कि मैंने आपको बोला था जितने भी art movements बचे हैं वो हम लोग अब इस पे करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अगर चैनल पे नए हो तो please do subscribe our channel and Telegram और instagram पे आप जुड़ सकते हो, बिकॉज आपको art रिलेटेड इंफॉर्मेशन सब यहीं पे मिलेगी। आप जैसे देख सकते हैं, अम, टेलीग्राम का चैनल आपको दिख रहा होगा, अ, visual arts with Vinny में जो आपको दिख रहा है, ये आप, अ, देख सकते हैं। अ, टेलीग्राम पे पब्लिक ग्रुप है जिसमें काफ़ी लोग जुड़े हुए हैं और डेली वहाँ पे क्विज होती है और वहाँ पे पढ़ाई की जाती है, ठीक है। और फिर, अ, अगर आपको और फर्दर डिटेल्स के लिए तो instagram अकाउंट भी आपको दे रखा है, ठीक है। तो प्लीज़ उस पर जुड़िए, आपके लिए यूजफुल रहेगा ये, इसलिए बता रहे हैं, ठीक है। और अब हम लोग शुरू करते हैं। हमारा जो आज का टॉपिक है वो है, अ, futurism, ठीक है, भविष्यवाद। अ, हमने लास्ट जो छोड़ा था देखिए दोस्तों, हमने realism देख लिया है, प-, कैसे पहले, अम, यथार्थवाद आया, फिर हमने impressionism देख लिया जिसको आप प्रभाववाद बोलते हैं, फिर हमने नियो impressionism देख लिया जिसको आप नव प्रभाववाद बोलते हैं, पोस्ट impressionism जिसको उत्तर प्रभाववाद बोलते हैं, symbolism जिसको प्रतीकवाद, fauvism जंगलवाद, expressionism अभिव्यंजनावाद और क्यूबिज्म घनवाद। ये सारे art movement जो हैं हम लोगों ने देख लिए हैं। किसमें क्या, देखिए एक सिंपल सी बात है, मैं आप लोग बहुत ही घबराते हैं westernart को लेके, लेकिन एक सिंपल सी बात बताना चाहूंगी कि westernart में आपको जो art movement है उसमें यही चीजें याद रखनी है। क्या चीजें याद रखनी है कि भाई, अ, हर थीम, हर art movement का थीम क्या है, थीम जानना बहुत जरूरी होता है कि वो क्यों चालू हुआ, कैसे चालू हुआ, और प्लस आप उससे रिलेटेड उसके आर्टिस्ट को पढ़ लेंगे तो आप आधी चीजें क्या, मतलब आप सब कुछ समझ जाएंगे, ठीक है। तो ये वही टाइम था और हम उसी में आगे देखेंगे कि कैसे उसका समय, उसकी क्या जरूरत आन पड़ी, कैसे उस, अ, चीज को किया, उसका एक थीम क्या रहा है और बाकी आर्टिस्टों ने किस तरह से उसमें काम किया है। अगर आप लोग आर्टिस्ट का काम देखोगे, ठीक है, हम लोग जब आर्टिस्ट का काम देखते हैं तब हमें समझ आता है कि ये art movement एक्चुअली क्या था, ठीक है। एक किताबी भाषा अब मैं बोलती हूँ करो, लेकिन चीजों को समझो पहले और बहुत ही, अ, नॉर्मल वे में समझेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है? तो हम सबसे पहले देखते हैं futurism, भविष्यवाद था क्या? तो इसका टाइम पीरियड पहले बहुत अच्छे से याद रखिए, 1905 से लेके 1908, ठीक है? 1905 से ये art movement चालू हुआ था। तो हर art movement का आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है कि वो क्या था, उसका कॉन्सेप्ट क्या था, उसका टाइम पीरियड क्या है, प्लस ये सबसे पहले कहाँ पे हुआ था। तो ये जो है सबसे पहले कहाँ हुआ था? इटली में हुआ गया था। कहाँ पे हुआ था? इटली में हुआ गया था। अब ये था क्या, इसकी थीम क्या थी, वो अपन लोग देख लेते हैं, एक सेकेंड। चलिए, इसमें क्या लिखा है, यह एक नया सौंदर्य जिसने गति के कारण संसार में जन्म लिया। एक इस तरह का ब्यूटी था, मतलब इस तरह का art movement था जिसने एक मूवमेंट और स्पीड, मूवमेंट और स्पीड के कारण संसार में जन्म लिया। अब मूवमेंट ऑफ स्पीड क्या कहती है, ये आपको यहाँ नीचे देखने को मिलेगा। इसमें गतिशीलता, गति, प्रौद्योगिकी मीन्स अगर आप इंग्लिश में देखें तो dynamism, speed, technology, youth, violence and objects such as car, airplane and industry, city, इस पे जोड़ दिया, ठीक है। तो सबसे पहली चीज एक आपको मैं बहुत अच्छे से बताती हूँ, मैंने लास्ट आपको कौन सा art movement बताया, वो बताया क्यूबिज्म, ठीक है। क्यूबिज्म चल रहा था। अब इसमें आपको पता है फ्यूचरिस्ट जो है वो क्यूबिस्ट से ही इंस्पायर्ड है, मतलब क्यूबिस्ट वाले ही थे। क्यूबिज्म में एक तरह से जो गति की कमी थी, जो स्पीड की कमी थी, जो मूवमेंट की कमी थी, उसको पूरा किसने किया? भविष्यवाद ने। तो इसलिए एक काइनेटिक सेंसेशन की बात कर लो, एक स्पीड की बात कर लो, मूवमेंट की बात कर लो, जो भी चीजें आएगी वो सब किससे रिलेटेड होगी? भविष्यवाद से होगी। इसी को बाकी इसका फ्यूचर भविष्यवाद का मतलब ये है कि इट इज मतलब एक तरह से नई चीजों को ऐड कर रहा है, स्पीड को, टेक्नोलॉजी को, ये चीजें आपको इसमें दिखेगी जब आप उनकी मूर्ति देखोगे चाहे पेंटिंग देखोगे तो स्पीड को, यूथ को, है ना, ऑब्जेक्ट्स को, इस तरह से एयरप्लेन, कार्ड, इस तरह की चीजों को इन लोगों ने, कलाकारों ने यूज किया। और एक ही चीज से संबंध लगाने कि आप हर पेंटिंग को, अच्छा मैंने art फंडामेंटल्स बताया था, उसमें आपको ये चीज बताई थी क्या कि मान लीजिए कोई भी पेंटिंग हो, अगर उस पेंटिंग में लाइन की बात बताई थी कि अगर ये इस प्रकार की लाइन है तो इसको देख के ही आपको क्या आभास होता है, एक स्पीड का आभास होता है। जबकि इसी कंपैरिजन में अगर इस तरह की लाइन होगी तो हमें स्पीड का आभास नहीं होता है, ये एक स्थिरता होती है, ये हम फंडामेंटल्स में पढ़ते हैं। तो सेम इसी को कनेक्ट कीजिए कि यहाँ पे जब आप पेंटिंग को देखेंगे या इनका कोई भी काम देखेंगे, मूर्ति देखेंगे, आपको सबसे पहले यहाँ पे किस चीज की अनुभूति होगी, स्पीड की अनुभूति होगी, मूवमेंट की अनुभूति होगी, और इसी को कहते हैं futurism, इसी का art movement है, ठीक है। तो इसको शुरुआत करने वाला जो कलाकार था वो था मैरिनेटी, ठीक है। उनका अभी पूरा नाम बताती हूँ मैं आपको, मैरिनेटी थे। ला फिगरो, ला फिगरो नामक मैगजीन में अंक प्रकाशित किया। ला फिगरो इस समय एक मैगजीन हुई थी और उसमें अंक प्रकाशित किया, मतलब देखो 20 फरवरी 1909 में अंक प्रकाशित किया, मतलब एक तरह से लेटर पब्लिश किया और जिसमें लिखा था कि वी आर फ्यूचरिस्ट और फ्यूचरिस्ट जो है वो इस इस थीम पे काम करेंगे। इसको कहते हैं, इसको एक चीज और भी कहते हैं घोषणा पत्र या मैनिफेस्टो। तो ये मैरिनेटी ने लिखा था, ठीक है। ला फिगरो नामक मैगजीन में ये चीज छपी थी और इसमें जो फ्यूचरिस्ट का मैनिफेस्टो लिखा गया था या घोषणा पत्र लिखा गया था, ठीक है। दिनांक जो है वो दिखी हुई आपको सामने दिख रही है 20 फरवरी 1909, ठीक है। तो इस दिनांक पे ये काम हुआ था, ठीक। नेक्स्ट देखिए, इसका सबसे पहला लक्ष्य जो मैंने आपको बताया वो क्या था, गतीय संवेदना, इंग्लिश में बोले तो काइनेटिक सेंसेशन। काइनेटिक सेंसेशन समझेंगे, काइनेटिक स्पीड, तो ये सबसे पहली इनका टारगेट था। दूसरी चीज, इन्होंने जो सबसे पहले पेंटिंग्स का क्रिएशन चालू किया वो 1910 में किया, 1911 में किया। पेरिस के बैरहिम ज्यूनो में इनने प्रदर्शनी लगाई थी जो कि 1912 में लगी गई थी, ठीक है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो कि हम लोग आपको बता दिए कि क्या बताया मैंने, देखो एक सीधी सी बात है, 1910 में मैरिनेटी ने घोषणा पत्र लिखा, जिसको आप इंग्लिश में क्या बोलते हो, मैनिफेस्टो बोलते हो, ठीक है। अब मैनिफेस्टो इसने तो लिखा और इसी मैनिफेस्टो में पता है ये आर्टिस्ट थे कौन से, ये नीचे दिख रहे हैं जो आपको, कार्लो कारा, बोसियोनी, रोसेलो, सेवरिनी, जियोकमा बेला और मैट मैरिनेटी। इनने जो है इन सब का सिग्नेचर होता है इस फ्यूचरिस्ट मैनिफेस्टो में, जो कहाँ पे छपा था, ला फिगरो नामक उसमें छपा था मैगजीन में। लेकिन एक चीज और आती है थोड़ी सी फ्यूचरिस्ट में, 1913 में, 1930 में ल्यूगी रोसेलो, यही हैं जो रोसेलो फ्यूचरिस्ट हैं, ल्यूगी रोसेलो ने मैनिफेस्टो लिखा था जो फ्यूचरिस्ट, उसका नाम था art of noises, art of noises. इस उससे उन्होंने किया था। इसके पीछे थोड़ी कहानी है कि जब हम स्पीड है एंड चाहे हम, मैंने जितने एलिमेंट्स आपको बताए, चाहे इंडस्ट्रियलाइजेशन है जो एक तरह से मॉडर्निज्म, फ्यूचरिस्ट का मतलब क्या है, मॉडर्न के उसमें जो हम आगे का भविष्यवाद देख रहे हैं, ठीक है। तो इन सब की चीजों कान तक पहुँचती है, युवा के कान तक या मनुष्य के कान तक, उसको उन्होंने आर्ट ऑफ नॉइजेस बोला था कि this is all just a noises, है ना। तो उस, उस वे में उन्होंने ये मैनिफेस्टो किया था, मतलब इस वे में उन्होंने क्या किया था, इसको किया था। तो एक बहुत अच्छी वो चीज को, मतलब एक मैंने आपको रोसेलो को याद करा दिया कि एक आर्ट ऑफ नॉइसेस क्या था, तो कोई काम वाम नहीं था, ये जस्ट एक मैनिफेस्टो था जो उन्होंने लिखा था फ्यूचरिस्ट। मेन जो हम बोलते हैं 1910 में इसका मैनिफेस्टो लिखा गया, किसका, क्यूबिज्म का, ओ सॉरी futurism का, और ये अप्रैल में लिखा था, ठीक है। मैनिफेस्टो बहुत इंपॉर्टेंट है कोई भी art movement का, ध्यान रखना कि जब उन्होंने लिख के दिया कि भाई हम तो फ्यूचरिस्ट हैं और हम ऐसा ऐसा काम करेंगे, ठीक है। तो इसको लिखने का श्रेय किसको जाता है, मैरिनेटी को, क्योंकि ये सबसे स्टार्टिंग अर्लियर आर्टिस्ट थे और उनके साथ जो है वही बोसियानो, कारा, रोसेलो, जियोकोमा बेला और सेवेरिनी, ये लोग रहे, ठीक है। तो इतनी सी थीम थी, आई होप आपको ये पूरी थीम समझ आ गई होगी कि एक्चुअली फ्यूचरिस्ट का थीम होता क्या है, ठीक है। इतना हो गया। उसके बाद हम, हम जो है इनके आर्टिस्ट को पढ़ेंगे तो हम चीजें समझ जाएँगे कि किस तरह से काम होता है। जब तक देखो आप आर्टिस्ट हो, जब तक कोई पेंटिंग नहीं देखोगे कैसे समझोगे कि ये चीज क्या है या क्या art movement था, ठीक है। तो जिस तरह से अगर आपने सनराइज इंप्रेशन नहीं देखी तो आपने कैसे समझा कि वो प्रभाववाद है या impressionism है, ठीक है। ऐसे गुस्ताव कोर्बेट की पेंटिंग नहीं देखी तो आप realism नहीं समझ पाए, पिकासो के क्यूबिस्ट वर्क नहीं देखा तो आप क्यूबिज्म नहीं समझ पाए। सिमिलरली अगर आप इन लोग के काम नहीं देखे पाएँगे तो आप futurism भी नहीं समझ पाएँगे, ठीक है। तो हम सबसे पहले पढ़ते हैं जो वरिष्ठ हैं, जियोकोमा बेला इनका आप टाइम पीरियड देख सकते हैं, ये इसमें मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगी क्योंकि इट्स ये गूगल की भी चीजें हैं, ये तो आपको खुद को देखना है। ये इटालियन पेंटर देखो, इटली में चला है तो ये इटालियन पेंटर रहे, art टीचर रहे और पोएट रहे। कौन? जियोकोमो बेला। art टीचर रहे हैं तो इसलिए इनके दो मेन शिष्य अभी आप देखेंगे, एक बोसियोनी है और एक सेवेरिनी है। अभी हम उनका भी काम देखेंगे। ये दोनों मेन बहुत इंपॉर्टेंट शिष्य किसके द्वारा पढ़ाए गए हैं? जियोकोमो बेला द्वारा, ठीक है। ठीक है, इन्होंने क्या किया है, यही देखिए आप, प्रकाश, गति और गति मूवमेंट, मतलब लाइट मूवमेंट एंड स्पीड, इनका चित्रण किया है। ऑब्वियसली लाइट का, मूवमेंट का, स्पीड का, इनका चित्रण किया। 1910 में घोषणा पत्र पे जो है हस्ताक्षर किए, मतलब बोलते हैं साइन किया मैनिफेस्टो पे। कला में very important, very very important, कला में बिंदुवाद और घनवाद का समन्वय किया है। देखिए एक सीधी सी बात बोलती हूँ, ये पहले क्यूबिस्ट भी थे, ठीक है, मोस्टली फ्यूचरिस्ट आर्टिस्ट क्यूबिस्ट होंगे, इन्हें क्यूबिज्म में काम किया है, ठीक। तो इन्होंने क्या किया, देखो घनवाद तो वही चीज थी, क्या थी कि किसी भी चीज के फॉर्म को, रूप को तोड़ तोड़ के आप वापस उस चीज को, मतलब उस चीज को प्रेजेंट करें, उस चीज को कंपोज करें, दैट वाज क्यूबिज्म। लेकिन अब इनको क्या चाहिए, इनका मेन उद्देश्य क्या है, स्पीड है, है ना। अब स्पीड, अब स्पीड कैसे लाएँगे, तो स्पीड किसके माध्यम से ले आई है, तो स्पीड जो है ये बिंदुवाद या पॉइंटलिज्म के माध्यम से जियोकोमो बेला ने ये सोचा कि मैं ऐसा कर देता हूँ। इसलिए बोलते हैं इनके काम में आप क्यूबिज्म और पॉइंटलिज्म का समन्वय मानते हो, और वो कैसे, मैं आपको एग्जाम्पल से अभी बता रही हूँ काम दिखा के, ठीक है। ये चित्रकार मतलब जो हैं उन्होंने मॉडर्न डिवीजन, डिविजनिज्म मतलब विभाजन तकनीक जो आप ये पॉइंटलिज्म में यूजुअली जानते हो, ठीक है, उस पर ध्यान केंद्रित किया। मिश्रित रंगों की बजाय विभाजित रंगों में पेंटिंग करा है। विभाजित समझ रहे हैं आप, मतलब एक तरह से वही जो इम्प्रेशनिस्ट ने कहा था कि आप पेंट कलर को मिक्स नहीं करोगे और आप अलग-अलग कलर लगा दो तो उससे आपका एक तरह से मूवमेंट चीजें क्रिएट होएगी, ठीक है। और चित्र सतह को अम, उन्होंने डॉट्स और स्ट्रिप्स से डिवाइड कर दिया, डॉट्स और स्ट्रिप्स से, ठीक है। तो अब उनका काम देखेंगे तो वो चीजें समझ पाएँगे। देखिए ये स्ट्रिप्स हैं, स्ट्रिप्स दिख रहा है, इस स्ट्रिप्स में। अब आप लोगों को मैं सीधे बोलती हूँ, वेरी इंपॉर्टेंट वर्क कोई भी एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, एब्स्ट्रैक्ट स्पीड प्लस साउंड या एब्स्ट्रैक्ट स्पीड अकेला भी आता है, तो ये किसने बनाया है, जियोकोमो बेला ने बनाया है, द फ्यूचरिस्ट आर्टिस्ट, बहुत अच्छे से याद रखना। अब देखिए ये है, इसमें क्यूबिज्म और इसमें क्या अंतर है यही बता रही हूँ आपको। क्यूबिज्म जो देखा था हमने, जो इनके घनवाद देखे थे, उसमें क्या था कि आज कुछ भी कंपोजिशन है तो इट वाज स्टेबल, एक स्थिरता थी। लेकिन यहाँ पे क्या है, उनने इस तरह से क्रिएट किया है कि आपको इन स्ट्रिप्स के माध्यम से या जो भी माध्यम से एक मूवमेंट दिख रहा है, पेंटिंग स्थिर नहीं दिख रही। अब ये चीज़ों को मैं समझा नहीं पाऊँगी, आप जितना अच्छे से देखोगे, मैंने यही चीज़ें बोली थी कि चीज़ों को जितना अच्छे से देखा जाएगा, ऑब्जर्व आप खुद करेंगे, तब art को हम art थ्योरी को, चीज़ों को समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये एब्स्ट्रैक्ट स्पीड है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है। स्ट्रीट लाइट देख लीजिए, एकदम छोटे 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 पॉइंट और इफेक्ट से उन्होंने एक स्पीड, ये ये लाइट की स्पीड को बनाया है। कैसे देख रहे हो आपके, एक ये प्रकाश है, ये प्रकाश ये भी बना दी और इसकी स्पीड को उन्होंने बताया विद द हेल्प ऑफ क्या, डिविजनलिज्म, जो मैंने आपको आगे बताया है शाब्दिक भाषा में, उसी को आप बताएं। तो स्ट्रीट लाइट एक इनका वर्क है, ठीक है, ये देख लीजिए। ये अब समझ रहे हो आप लोग, ये अंतर है पॉइंटलिज्म, ओनली पॉइंटलिज्म या ओनली क्यूबिज्म या इन दोनों का मिक्सचर जो क्या कहलाया, futurism कहलाया। ये आपको अंतर इसमें समझ में आएगा। कैसे आएगा, देखो सीधी सी बात है, ये क्या है, girl running on the balcony, girl जो है बालकनी में भाग रही है, ऑयल ऑन कैनवास है, लेकिन ये काम में आप देख रहे हो उन्होंने कंप्लीट डॉट का यूज किया है और उस डॉट से उन्होंने क्रिएट किया है, ठीक है। और इसी में क्यूबिज्म भी है और इसलिए इसको क्या बोलते हैं, लेकिन इसमें भी एक स्पीड है कि जो गर्ल है या लड़की है वो चल रही है, तो ये जो स्पीड आपको चीजों को देखने को मिल रहा है यही क्या होता है, futurism होता है, ठीक है। तो अब एग्जाम्पल से आप dynamism of a dog on a leash, dog जो है, कुत्ता जो है वो लीच पे है, उसका डायनामिज्म, उसका भी आपको स्पीड दिख रहा है, ठीक है। तो ये भी एक स्पीड है जो आप सामने देख सकते हैं, ऑयल ऑन कैनवास है, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिस्ट पढ़ते हैं उम्बर्टो बोसियानी, वेरी इंपॉर्टेंट, जियोकोमो बेला के ही शिष्य हैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत कम एज में इनकी डेथ हो गई थी, लेकिन फिर भी उनका काम जो है नेट के पर्सपेक्टिव में भी और दूसरे एग्जाम के पर्सपेक्टिव में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इटालियन पेंटर और स्कल्प्टर हैं, है ना, जस्ट लाइक एडगर डेगास, जो impressionism में हमने बोला था कि उन्होंने मूर्ति भी अच्छी बनाई और पेंटिंग भी, वैसे ही बोसियोनी ने भी बनाई, ठीक है। इटालवी चित्रकार मूर्तिकार थे। 1910 में जो घोषणा पत्र लिखा गया था उसमें इनका साइन था, ठीक। इनके गुरु कौन है, जियोकोमा बेला, जिनको हम पहले देख चुके हैं, इसलिए उनके नाम पे हमने लिखा था he was art teacher, ठीक है। इन्होंने बहुत सारे प्रभावी स्कल्पचर्स भी बनाए हैं, मूर्ति भी बनाई है, जो अपने आप में या नेट के पर्सपेक्टिव में बहुत इंपॉर्टेंट रखते हैं। गतिपूर्ण क्रिया के विभिन्न चरणों को एक्शन फोटो के भांति एक दिखाना, मींस वही चीज है जो आप रोटोस्कोपिंग में देखते हो कि एक तरह से आपको स्पीड दिखानी है तो आप क्या करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस से आप क्या करेंगे, जैसे उस पर स्पीड दिखाएंगे। जैसे एग्जाम्पल है, आपने तारे जमीन पर सबने देखी होगी, तारे जमीन पर पे जो वो बुक्स में पूरा मूवमेंट क्रिएट करता है, एक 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 पेंटिंग बनाता है और कंप्लीट मूवमेंट क्रिएट कर देता है, तो उस तरह की चीज यहाँ बोली जा रही है कि डिफरेंट स्टेजेस, मतलब एक डायनामिज्म या एक एक्शन को या एक स्पीड को दिखाने के लिए उन्होंने अलग अलग एक्शन फोटो की भांति उसको एक साथ दिखा दिया है, ठीक है। ये चीज उनकी स्पेशलिटी थी। द वेरी इंपॉर्टेंट, नेट में ये दो बार क्वेश्चन आ चुका है कि किसका वर्क है, development of bottle in Spain, ठीक है। तो इसमें भी आपको दिखेगा कंप्लीट क्यूबिज्म, आपने मूर्तियां देखी है, पिकासो की देखी है और किसकी है वो अपने रोड रोडचैनको, अलेक्जेंडर आर्कपेन, आर्किपेनको, है ना, आर्किपेनको। तो वे क्यूबिस्ट आर्ट तो इस तरह का ही मूर्ति बनाई गई है, ठीक है। और अब आप इसको देखिए, development of bottle in space, bronze की बनी हुई है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद कर लेना, फिर नहीं बोलना कि बताया नहीं, ठीक है। तो ये बिल्कुल बहुत अच्छे से ध्यान रखना, फिर बोलोगे कि आप बताते नहीं हो, तो मैं बता रही हूँ, नेट के वाले फिर से बोल रही हूँ कि ध्यान रखना, ठीक है। अब मैं जो चीज़ थोड़ा सा अलग हटके बात करती हूँ वो ये करती हूँ कि आप इस पेंटिंग को देखिए और इसमें ये समझिए कि आपको खुद को इसमें स्पीड की अनुभूति हो रही है कि नहीं। क्या आपको ये एक साइलेंट मूर्ति दिख रही है? नहीं, स्थिर नहीं दिख रही, इसमें भी हमको मूवमेंट दिख रहा है कि बॉटल का कैसे डेवलपमेंट हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज आपको क्या कहलाती है कि ये जो है फ्यूचरिस्ट मूर्ति है। सैम देख, सीम्स देखते हैं, ये भी नेट में बहुत बार आ चुकी है, तो लगा लो चार star. Unique form of continuity in space, uni और इंग्लिश में, हिंदी वालों के लिए भी इंग्लिश में ही नाम आएगा, इसे मैंने अलग से नहीं किया है, ठीक, ध्यान रखना। Unique form of continuity in space ये किसकी है? तो ये जो है आपके, ये भी इन्हीं की है, बोसियोनी की है, ब्रॉन्ज में है। अब इसमें भी आपको एक कंप्लीट मूवमेंट को आप लोग देख सकते हैं, इसमें मुझे कोई भी बताने की जरूरत नहीं, पर एक मूवमेंट जो है वो दिख ही रहा है, ठीक। सिटी राइजेस देखिए, वो इंपॉर्टेंट पेंटिंग है, ऑयल ऑन कैनवास बोसियोनी की भी है। अब मेरे को बार-बार चीज़ों को बताना नहीं पड़ेगा, मैं आर्टवर्क इसलिए बता रही हूँ ताकि आप समझ पाएँ कि futurism क्या है या भविष्यवाद क्या है, ठीक। तो ये इनका ही है। फोर्सेस ऑफ स्ट्रीट, हर उसमें आपको गति दिखेगी, बिना गति की पेंटिंग नहीं है, ठीक है। तो ये भी किसका है? बोसियोनी का है। अब एक और आर्टिस्ट आते हैं, छोटे से हैं, ज्यादा ध्यान नहीं देना है, लेकिन पता होना चाहिए कि ये जो है क्यूबिस्ट है, कार्लो कारा, ठीक है। इटैलवी पेंटर हैं, इन्होंने पहले academic method means academic methods दिया, क्यूबिस्ट में भी काम किया, देन आफ्टर दैट व्हाट कि वो फ्यूचरिस्ट पे भविष्यवाद की ओर मुड़ गए थे, ठीक है। इनका वर्क देख लीजिए आप लोग, rhythm of object oil on canvas है, कार्लो कारा का बनाया गया है, ठीक। फिर women on the balcony, women on the balcony, अब आपको सब इन चीजों में यही दिखेगा कि क्यूबिज्म जैसा है, लेकिन बस एक तरह से क्यूबिज्म में स्पीड मिला दो तो ये क्या बन जाता है, futurism बन जाता है, ठीक है। तो कहीं ये चीज लिखी हुई नहीं है, ये अपनी आम भाषा है, ठीक है, अपनी आम भाषा है जिसको आप लोग याद रखेंगे कि futurism में इस तरह का काम होता था, ठीक। फिर आते हैं ये इंपॉर्टेंट एक और, जियो जीनो सेवरिनी। जीनो सेवरिनी कौन है? ये जियोकोमा बेला के दूसरे शिष्य हैं, ठीक है। चित्रकला के अतिरिक्त इनकी रुचि काव्य में भी थी, लिटरेचर में भी थी, पोएट्री में भी थी, ठीक है। इनके ऊपर आपको किसका प्रभाव देखने को मिलेगा? तो देखो न्यू impressionism का मिलेगा, स्यूराट का देखने का मिलेगा, जॉर्ज सूरा का मिलेगा, मतलब पॉइंटलिज्म को भी यूज करेंगे, ठीक है, थोड़ा वो उससे प्रभावित थे। इनके टीचर कौन? जियोकोमा बेला है। घोषणा पत्र में इनने भी हस्ताक्षर किए 1910 में। चित्रों में घनवाद और भविष्यवाद का समन्वय, जो मैं आपको बार-बार चीजों को बता रही हूँ।
स्विट्जरलैंड के इन्होंने उसके बाद आफ्टर दैट उन्होंने बहुत काम किया। तो जैसे स्विट्जरलैंड के बहुत सारे चर्च के म्यूरल मोसेक, म्यूरल और मोसेक का पेंटिंग किया। आप लोग जो भी वो देख रहे हैं, आप लोग मुझे ये बताएंगे कि मोज़ेक क्या होता है। मोज़ेक क्या होता है, मैंने westernart पढ़ा है, आपने बहुत सारी एग्जाम दी, कोई भी एग्जाम के एस्पिरेंट हो, ये सबको पता होना चाहिए कि व्हाट इज मोज़ेक। बहुत अच्छे तरीके से बताना है आपको कमेंट सेक्शन में कि मोज़ेक क्या है, ठीक है। नेक्स्ट उसमें हम देखेंगे, ठीक। फिर देखते हैं, ये देखिए उनका जो वर्क है dynamic hieroglyphic of the bald Tibhirine 1912 में। वैसे इतना इंपॉर्टेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से नहीं आता है इनका काम, लेकिन हमें देखना है तो हम बता सकते हैं। ये ऑयल ऑन कैनवास है, इसमें आप लोग देख सकते हैं किस तरह से क्यूबिज्म और futurism, क्यूबिज्म और स्पीड या इनका समन्वय है। द साइकिलिस्ट, द साइकिलिस्ट है, ऑयल ऑन कैनवास है, इसमें भी आपको एक स्पीड दिखेगी, एक साइकिलिस्ट दिखेगा। हार्ली क्विन, हार्ली क्विन जो है ऑयल ऑन कैनवास है, 1965 में बनाया है। ये भी पूरा क्यूबिज्म स्टाइल है, लेकिन इसमें क्या है, स्पीड है, ठीक है। ले देखिए चीजें यही है, ठीक है। तो ये जो था एक छोटा सा art movement था। कौन सा art movement है ये? futurism, ठीक है। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। अब अगला जो है मैं थोड़ा फटाफट ही करूंगी, दादावाद एंटी art जिसको कहते हैं, एंटी art, art पे बारह बजा दी, एंटी art दादाइज्म जो है उसको हम लोग देखेंगे, जल्द ही लेके आएंगे। प्लीज़ अगर कोई नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ये बोलने की मुझे ज़रूरत नहीं है क्योंकि मुझे आदत ही नहीं है। आप लोगों का प्यार वैसे ही बहुत मिलता है, लेकिन बस इतना चाहूँगी कि शेयर कीजिए ताकि जो लोग परेशान हैं इस चीज़ में कि हमें वो नहीं मिल रहा है उनको मिले, क्योंकि मुझे आज भी चीज़ों के आता है कि भाई मुझे, हमें आप मतलब हमें जो ये चीज़ें हैं अब मिली है, तो थोड़ा सा उस चीज़ को शेयर कीजिए, आप सभी का चैनल है, ठीक है। Thank you so much, bye bye, all the best. जो चीज़ चाहिए मतलब जो डिमांड है प्लीज़ कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताना। Thank you so much, bye bye.